देखो यार, इस टाइम पे जो सबसे लेटेस्ट लैपटॉप चल रही है ना वो राइजन की चल रही है eight thousand series and Intel में फोर्टीन जनरेशन के लैपटॉप चल रहे हैं। लेकिन मेरे हिसाब से आप इन दोनों को छोड़ दो,
ये क्या बात ये क्या बात करता है यार।
because A M D eight thousand series के लैपटॉप तो अभी मार्केट के अंदर आई ही नहीं है, लेकिन इंटेल के आ गए हैं फोर्टीन जनरेशन वाले, हमने उन्हें भी स्किप कर देना है क्योंकि एक तो वो हमें सिर्फ गेमिंग लैपटॉप के अंदर मिलते हैं फोर्टीन जनरेशन के प्रोसेसर, प्रोफेशनल लैपटॉप्स के अंदर हमें आज की डेट में वो नहीं मिलते। एंड जो हमें गेमिंग लैपटॉप के अंदर भी मिलते हैं ना उनका प्राइस सवा लाख से स्टार्ट होता है। बेसिकली I am saying कि वो इस टाइम पे ओवर प्राइस चल रहे हैं यार। तो आज की डेट में जो आपके लिए सबसे लेटेस्ट लैपटॉप रहेंगे वो है राइजन की सेवन थाउजेंड सीरीज और इंटेल में थर्टीन जनरेशन के लैपटॉप। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम थर्टीन जनरेशन के लैपटॉप देखते हैं जो कि हमें पचास हजार में मिलते हैं। ओके, जैसे कि अपना लैपटॉप है लेनोवो की थिंकबुक सीरीज का फोर्टीन। देखो लेनोवो ने थिंकबुक सीरीज ना दोबारा से लॉन्च करी है दो हज़ार चौबीस के अंदर एंड इस सीरीज ने मार्केट ही चेंज कर दी पूरी तरह से। इसका प्राइस है forty four thousand rupees and इसके अंदर हमें I three का थर्टीन जनरेशन प्रोसेसर मिलता है थर्टीन फिफ्टीन you छह कोर एट थ्रेड्स वाला, साथ में एट जीबी की लेटेस्ट रैम मिल रही है, D D R five RAM है फिफ्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज वाली, it is expandable up to sixty four G B. उसी के साथ ही पांच सौ बारह जीबी की जेन फोर एस एस डी भी है which is also expandable. एक चीज समझते हैं, देखो थर्टीन जनरेशन का लेटेस्ट प्रोसेसर दे दिया, एट जीबी की D D R five RAM दे दी, उसके बाद जो स्टोरेज है वो भी जेन फोर दे दी, यानी कि तीनों चीजें लेटेस्ट हैं। इससे जो अपने लैपटॉप की परफॉर्मेंस है ना वो काफी बढ़िया हो जाएगी। मिलिट्री ग्रेड ड्यूरेबिलिटी के साथ ही मेटल बॉडी है इसकी, तो मतलब कि इसकी ड्यूरेबिलिटी काफी बढ़िया, अगले तीन चार साल तक तो आपका ये लैपटॉप इजीली चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है उसके अंदर। फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया, प्राइवेसी शटर कैमरा मिल जाएगा एंड थंडरबोल्ट फोर पोर्ट भी दे रखी है। प्रोसेसर के अलावा जो इसकी यू एस पी है ना वो इसकी डिस्प्ले चौदह इंचेस की फुल एच डी प्लस resolution के साथ हमें डिस्प्ले मिलती है एंड इस बजट के अंदर हमें जो बाकी सभी लैपटॉप मिलते हैं उनकी रेजोल्यूशन फुल एच डी होती है। I P S anti glare display, तीन सौ निट्स की brightness, forty five percent N T S and sixty hertz का रिफ्रेश रेट। इंटेल के यू एच डी ग्राफिक्स मिल जाते हैं लैपटॉप में। एम एस ऑफिस दिया गया twenty twenty one life time validity के साथ में। फोर्टी फाइव what hours की बैटरी, सिक्सटी फाइव what का type C adapter, from zero to fifty percent battery तीस मिनट के अंदर चार्ज हो जाती है। दो U S B three point two gen one जिसमें से एक ऑलवेज ऑन वाली है, एक U S B C three point two gen two जो कि data transfer, power delivery and display port इन तीनों को सपोर्ट करती है। उसके बाद थंडरबोल्ट फोर पोर्ट आ गई, H D M I two point one, S D card reader, Ethernet and three point five M M combo, ये सारी पोर्ट्स हमें अपने लैपटॉप के अंदर मिल जाती हैं। बहुत ही बढ़िया लैपटॉप है, टॉप का लैपटॉप, आप इसे जरूर कंसिडर करो। इसका एक ऑल्टरनेट ऑप्शन आपको बताता हूँ, अगर आपको ये लैपटॉप अवेलेबल ही नहीं मिलता फिर क्या करोगे? स्पेसिफिकेशन इतनी बढ़िया मिल रही है, हम छोड़ थोड़ी ना सकते हैं लैपटॉप को। एच पी लैपटॉप फोर्टीन आपके लिए, दोनों के अंदर किसी भी चीज का कोई फर्क नहीं है। तेरह पंद्रह you processor दिया गया, एट जीबी की रैम, पांच सौ बारह जीबी की एस एस डी, बस एच पी वाले की जो डिस्प्ले रेजोल्यूशन है वो फुल एच डी है। इसके अलावा देखो एक दो एडिशनल चीजों का फर्क है जिससे अपनी परफॉर्मेंस हैम्पर नहीं होती, बाकी सब कुछ इन दोनों लैपटॉप का कंप्लीटली सेम है। आप इन दोनों में से किसी को भी चूज कर लेना। आगे बढ़ते हैं एम एस आई के लैपटॉप है, M S I modern fifteen laptop, forty eight thousand से लेकर फिफ्टी वन थाउजेंड के बीच में इसका नॉर्मल सेलिंग प्राइस रहता है। पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ ही फुल साइज बैकलिट कीबोर्ड दिया गया है। जैसे हमने I three वाला प्रोसेसर देखा ना, ये उससे ज्यादा तगड़ा है आई फाइव वाला। Thirteen thirty five you processor है, थर्टीन जनरेशन का, दस कोर बारह थ्रेड्स, मतलब इसके अंदर हमें जो परफॉर्मेंस मिलेगी वो ज्यादा अच्छी मिलेगी। एंड इसकी जो रैम है ना वो भी डबल है। देखो इस बजट के अंदर बहुत ही रेयर ऐसे लैपटॉप मिलते हैं आपको जो कि आई फाइव थर्टीन जनरेशन के प्रोसेसर के साथ ही ना सोलह जीबी की रैम दे दें, ये तगड़ी चीज है। सोलह जीबी की D D R four RAM है, थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज वाली, and it is not expandable. पांच सौ बारह जीबी की S S D which is expandable. पंद्रह पॉइंट छह इंचेस की full H D I P S level display मिल जाती है, इंटेल के आर एस ग्राफिक्स एंड इसके अंदर हमें तीन यू एस बी टाइप ए, एक U S B type C, H D M I and three point five M M combo, ये सारी पोर्ट्स मिल जाएंगी। बढ़िया लैपटॉप है, जरूर कंसिडर करो। एम एस आई का लैपटॉप है, दिखने के अंदर देखो यार कितना प्यारा लगता है, एकदम ही डिफरेंट सी वाइब है इसकी। नेक्स्ट is Dell Vostro, पचास हजार रुपए करंट प्राइस है इसका भी। एंड इसके अंदर हमें देखो जो प्रोसेसर है ना वो बिल्कुल सेम मिल जाता है, आई फाइव का थर्टीन थर्टी फाइव you, दस कोर बारह थ्रेड्स वाला। देखो फिफ्टी थाउजेंड के बजट के अंदर ना अपनी एक लिमिटेशन रहती है कि थर्टीन जनरेशन के ना कुछ चुनिंदा प्रोसेसर ही मिलते हैं। इसी वीडियो में आगे जाके डिस्कस भी करेंगे उन सभी को, लेकिन जैसे जैसे बजट बढ़ता रहता है ना वैसे वैसे अपने जो प्रोसेसर के ऑप्शन है ना वो भी बढ़ जाती हैं। एट जीबी की रैम मिल जाती है जो कि एक्सपेंडेबल है सोलह जीबी तक, पांच सौ बारह जीबी की S S D which is also expandable. Display size same है, पंद्रह पॉइंट छह इंच की फुल एच डी डिस्प्ले मिल जाती है, W V anti glare display है। एंड इसके अंदर हमें जो रिफ्रेश रेट मिलता है वो वन ट्वेंटी हर्ट्ज का है। इस बजट के अंदर दूसरा ऐसा कोई भी लैपटॉप आपको मार्केट के अंदर मिलता ही नहीं है जिसके अंदर वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया हो। एंड जनरली भी यार देखो प्रोफेशनल लैपटॉप के अंदर ना हमें सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, इसके अंदर मिल रहा है तो फिर बढ़िया चीज ही है। इंटेल की U H D graphics, M S Office दिया गया twenty twenty one, life time, forty one watt hours की बैटरी के साथ ही from zero to eighty percent इसकी जो बैटरी है ना वो सिर्फ एक घंटे के अंदर चार्ज हो जाती है। एक यूएसबी टाइप सी, दो U S B type A, H D M I, ये सारी पोर्ट्स मिल जाएंगे मेरे लैपटॉप में। तो अच्छा लैपटॉप है, आप इसे भी जरूर कंसिडर करो। डेल का सबसे बढ़िया लैपटॉप है इस बजट का। Next is Asus Vivobook fifteen laptop, exactly price पचास हजार रुपए इसका भी, privacy shutter camera, fingerprint sensor मिल जाएगा। उसके बाद लैपटॉप के अंदर हमें मिलिट्री ग्रेड ड्यूरेबिलिटी दे रखी है। अब देखो इस टर्म का मतलब ये होता है कि लैपटॉप की जो बिल्ड क्वालिटी है ना that is certified. कुल ग्यारह से बारह टेस्ट करने के बाद ये सर्टिफिकेशन मिलती है एक लैपटॉप को, जो कि अपने लैपटॉप के ऊपर ये सारे टेस्ट ना हो चुके हैं, जिससे अपनी लैपटॉप की लाइफ बढ़ जाती है। उसके बाद वन एटी डिग्री की हिंज मिल जाती है लैपटॉप में, जिसका मतलब है कि लैपटॉप की डिस्प्ले को आप जितना मर्जी पीछे कर सकते हो, तो ये भी चीज बढ़िया है, चाहे तो फ्लैट भी कर सकते हो इसकी डिस्प्ले को। प्रोसेसर सेम है आई फाइव का थर्टीन थर्टी फाइव you, दस कोर बारह थ्रेड्स वाला, वही एट जीबी की रैम मिल जाती है, पांच सौ बारह जीबी की S S D, both are expandable. पंद्रह पॉइंट छह इंच की डिस्प्ले, सिक्सटी हर्ट्ज का refresh rate, full H D anti glare display है, टू फिफ्टी निट्स की ब्राइटनेस। इंटेल के आर एस ग्राफिक्स मिल जाएंगे लैपटॉप में, एम एस ऑफिस दिया गया life time, from zero to sixty percent battery forty nine minutes के अंदर चार्ज हो जाएगी। दो यूएसबी टाइप ए, एक U S B type C, H D M I and three point five M M combo, ये सारी पोर्ट्स मिल जाती हैं। बढ़िया लैपटॉप है असूस का, go for it, best buy link description box में है। आगे बढ़ते हैं, आपको one of the highest selling laptop बताता हूँ, एच पी का फिफ्टीन लैपटॉप। देखो एच पी की ना ब्रांड वैल्यू काफी तगड़ी है, that is the only reason कि ये लैपटॉप आपका one of the highest selling laptop है। स्पेसिफिकेशन इसके अंदर भी आपको सेम मिल रही है। प्राइस इसका फिफ्टी थ्री थाउजेंड रुपीज है, पॉलीकार्बोनेट बॉडी, बैकलिट कीबोर्ड के साथ ही privacy shutter camera, processor i five का थर्टीन थर्टी फाइव you दिया गया, दस कोर बारह थ्रेड्स वाला। प्रोसेसर तो बिल्कुल ही सेम हो गया। अब इसकी स्कोर्स भी एक बार चेक कर लेते हैं लैपटॉप के। सिनेबेंच हो गया, गीक बेंच हो गया, पीसी मार्क हो गया, अच्छे स्कोर्स हैं ये। एट जीबी की रैम, पांच सौ बारह G B S S D, both are expandable, fifteen point six inches की display, full H D anti glare, two fifty nits की brightness, forty five percent N T S C, T N display है। अब देखो मेरे अकॉर्डिंग टी एन डिस्प्ले नहीं होनी चाहिए थी इस बजट के अंदर, I P S display तो मस्ट है। ये चीज मुझे थोड़ी सी वियर्ड लगी। Iris graphics M S Office twenty twenty one life time validity के साथ में। आगे बढ़ते हैं, आपको एक सबसे ज्यादा पावरफुल लैपटॉप बताता हूँ। ये लैपटॉप कुछ चुनिंदा यूजर्स के लिए रहेगा। लैपटॉप चेक करने से पहले ना यू पी एच का फंडा समझते हैं। देखो प्रोसेसर आपको तीन सीरीज के अंदर मिलते हैं, यू, पी और एच। इन तीनों का ना मतलब डिफरेंट है। यू का मतलब हो गया कि हम अपने लैपटॉप के ऊपर नॉर्मल काम कर सकते हैं बट हैवी काम ये प्रोसेसर हैंडल नहीं कर सकते। उसके बाद आ जाते हैं पी सीरीज के प्रोसेसर, जिनके ऊपर हम थोड़े बहुत हैवी काम कर सकते हैं एंड सबसे ज्यादा हैवी काम होते हैं एच सीरीज वाले प्रोसेसर के ऊपर। देखो ये ना परफॉर्मेंस की हायरार्की होगी यू, पी और एच, लेकिन जो बैटरी बैकअप है ना वो टोटली डिफरेंट है। यू वाले का बैटरी बैकअप सबसे ज्यादा है, एच वाले का सबसे कम है एंड पी सीरीज वाले का मिडल के अंदर आ जाता है। अब ये चीज क्लियर है। लैपटॉप चेक करते हैं। ऑनर का MagicBook X sixteen Pro laptop है। लैपटॉप अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है and one of the best laptop रहेगा आपके लिए, क्योंकि इसके अंदर हमें एच सीरीज का प्रोसेसर दिया गया है thirteen four twenty H eight core twelve threads वाला। इसकी जो परफॉर्मेंस है ना that is totally unbeatable. पचास हजार के अंदर इससे तगड़ा आपको कोई प्रोसेसर ही नहीं मिलेगा मार्केट के अंदर। ये चीज तो बिल्कुल ही क्लियर है। एट जीबी की रैम मिल जाती है, forty to sixty six megahertz वाली रैम not expandable, पांच सौ बारह जीबी की S S D that is expandable. अब इसके अंदर हमें जो नॉर्मल फुल साइज डिस्प्ले होती है ना फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस की, उससे भी बड़ी डिस्प्ले मिल जाती है सोलह इंचेस की, full H D I P S anti glare display है, hundred percent S R G B, तीन सौ निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। इंटेल की यू एच डी ग्राफिक्स एक साल के लिए हमें एम एस ऑफिस मिल जाएगा, दो यू एस बी टाइप ए, एक fully featured U S B type C, H D M I three point five M M combo and Ethernet, ये सारी पोर्ट्स मिल जाती हैं। सिक्सटी what hours की बैटरी के साथ ही सिक्सटी फाइव what का टाइप सी अडेप्टर मिल जाएगा। From zero to forty five percent battery तीस मिनट के अंदर चार्ज हो जाती है। तो ये भी लैपटॉप काफी तगड़ा है। अब देखो एक चीज है, ये लैपटॉप ना हर एक यूजर के लिए क्यों नहीं है, क्योंकि ऑनर के ना सर्विस सेंटर आपको हर एक जगह पे नहीं मिलते इंडिया के अंदर, थोड़े कम सर्विस सेंटर है इसके। बस आपने इस लैपटॉप को बाय करने से पहले इस चीज का ध्यान रखना है कि आपके आसपास इसका सर्विस सेंटर होना चाहिए, क्योंकि देखो एक बार लैपटॉप बाय कर लिया, अगर उसके अंदर कोई भी दिक्कत आ गई ना अपने लैपटॉप के अंदर, फिर आफ्टर सेल सर्विस हमें बढ़िया मिलनी चाहिए। उसके लिए हमने सर्विस सेंटर्स का ध्यान रखना है। लेकिन घबराने वाली कोई बात नहीं, इसका एक ऑल्टरनेट ऑप्शन आपको बताता हूँ। लेनोवो का लैपटॉप है, इसका डेडिकेटेड रिव्यू भी आपको चैनल के ऊपर मिल जाएगा। इस लैपटॉप को भी आपने ऑप्शन के अंदर रखना है, क्योंकि जो स्पेसिफिकेशन है ना वो कंप्लीटली सेम है। हालांकि लेनोवो के लैपटॉप के अंदर आपको सोलह जीबी की रैम मिल रही है, D D R five RAM है फोर्टी एट हंड्रेड मेगाहर्ट्ज वाली, एक तो रैम डबल मिल रही है आपको एंड दूसरा सारे स्पेसिफिकेशन कंप्लीटली सेम मिल रहे हैं। बस लेनोवो का लैपटॉप बाय करने के लिए हमें अपना बजट थोड़ा सा पुश करना पड़ेगा, फिफ्टी सेवन थाउजेंड के आसपास हमें लैपटॉप मिलेगा, लेकिन टोटली वर्थ it laptop है। एक बार लैपटॉप ले लिया, किसी चीज की कोई दिक्कत नहीं रहेगी, तो आप इसे भी जरूर कंसिडर करो। Okay, so yeah these are the latest thirteen generation laptop under fifty thousand rupees in twenty twenty four. आपको इनमें से जो भी लैपटॉप बढ़िया लगे ना आप उसे जाके बाय कर लो। सभी के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। That's all for this video guys, thank you for watching the video, peace out.